नमस्कार खिशान भाईयों आज हम जो देख रहे इस उपकरण की नाम है रिजजर रिजजर की काम होता क्या है ये फरो और एक रिज मतलब एक नाली और एक मेड इसकी वपियों क्या है वसल की बुवाई और पानी की सही तरीका से सिचाई के लिए करते है चलिए अभी इसके वपकरण के अंदर क्या-क्या सुविदा है हम देखेंगे इसमें है तीन फरो एक फरो तो आगे रहेगा दो फरो पीछे रहेगा इस इसमें अलग-अलग चेद दिया हुआ इससे हम क्या करेंगे ये फरो को बाहर भी कर सकते है अंदर भी कर सकते है इससे हम मेड की दूरी खम और ज्यादा भी कर सकते है इसके अंदर और एक सेटिंग है इसदर अलग-अलग चेद दिया हुआ इससे हम क्या करेंगे नाली की जोड़ा इंगे, खम और ज्यादा कर सकते हैं, आईए, अभी सुपकर्ण को, ट्रैक्टर को कैसे जोड़ोगे, देखेंगे, ये लेफ्ट लोवर लिंक, सबसे पहले लेफ साइड को लगाएंगे, इसके बाद ये है लिंच पिन, इसको बाद राइट साइड को लोवर लिंक को लगाएंगे, इसके बाद लिंच पिन, अभी इसके बाद टॉप लिंक, टॉप लिंक को, टॉप लिंक पिन, इसके बाद लिंच पिन, अभी ये है पाइलेस लेफ साइड, बाद में राइट सेड, इसके बाद टॉप लिंक ऐसे क्यों करना है, अभी इसको बोलता है, फ लिफ्टिंग राड है अजब्ल लिफ्टिंग राड वागर इसको अजच करना है इन कौलना पड़ेगा इसलिए सबसे पहले लेफ सेट को लगाएंगे बाद में राइट सेट को तोड़ा ऊपर नीचे करने के लिए यहां अजच देदिया इसके लिए ये right side करना तीसरा last सबसे last टॉप लिंग लगाना है hitch करने के बाद इसमें तीन सेटिंग हुपलब्द है तीन सेटिंग करना है एक तो lower link और top link तीसरा swing play implement को सेदा करने के लिए top link को tight कर दिया करने के बाद इसको बराबर करने के बाद top link lock nut को lock करना है इसके बाद और यख सेटिंग है शुन प्ले यह सुंग प्ले यह जटा है प्ले टाइर को टच करेगादध पॉह अगर कम है डप्त नहीं मिलेगा इसके लिए आम करना इसका एसका रेग्मंडड़ दो से इंट किपले इसका अजिश्ट कर सकते हैं या शिटे बार से तिसरा यह लोवर लिंक अजिश्मेंट है ईम्पलमेंट ऐसा ऐसा नहीं होना चाहिए बराबर होना चाहिए इसके लिए आब्सनिकी शेक्सराइब कर सकते हैं झाल झाल झाल